आगर आप लोग भी किसी शोषल मीडिया पर इंफ्लोएंसर बनने की सोच रहो हो चाये हो instagram हो चाये facebook हो अगर एक अच्छे इंफ्लोएंसर बनना चाते हो तो ये कोर्स आपको डेफिनेटली ट्राइ करना चाइए जो कि 2 घंटे के course content के साथ आएगा और वो भी बिल्कुल free साथी साथ यहाँ पर आपको free में एक certificate भी देखने के लिए मिल जाएगा जो कि कुछ इस तरीके से यहाँ पर दिखने वाला है course में enroll करना बहुत ही ज्यादा simple है बहुत ही ज्यादा आसान है course को free में लेने के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले नीचल description में चले जाना है वहाँ पर आप लोग देखेंगे कि आपको 1234 करके numbers देखने के लिए मिल जाएंगे आपको यहाँ पर भी कुछ इसी तरीकी के number दिख रहे होंगे जो कि serial में अलग-अलग color में 1234 करके अब जैसे score का number 1 तो आपको अगर इस score में enroll करना है इस score को free में लेना है तो पहले number के सामने जो भी आपको link मिलेगा bit.ly का blue color में उस पे click कर देना है link पे click करते ही आप लोग यह तब आ जाओगे यहाँ पर आने के बाद क्या करना है एंड्रोलों पे click कर देना है इसके बाद login sign up करना है जो कि आप लोग Google या Facebook से कर सकतो पर सबसे important चीज यह है course को free लेने के लिए कि आपको क्या है वीडियो को time पे देखना है जेस दिन मैं वीडियो डालू उसी दिन आपको वीडियो को देख लेना है तभी आप इन courses को free में ले पाओगे और जल्दी से जल्दी वीडियो लेने के लिए आप लोगों को चैनल सब्सक्राइब करके बेल एक इन प्रेस कर लेना है ताकि आपके हाथ से कोई भी वीडियो ना चूटे लगी एक एक वीडियो में 40 से 50 course रहते हैं जिनका value 1000 रुपियो तक में रहता है अब मैं यहाँ पे enroll करके आपको आगे का process समझा देता हूँ अब जैसी आप लोग course में enroll हो जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का page show हो जाएगा जहां पर right hand side में आपको course content देखने के लिए मिल जाएगा जिसका मतलब क्या-क्या topic sports के अंदर होने वाले अगर आप Instagram पे influencer बनना चाहते हैं तो second वाले section को देख सकते हैं अगर आप YouTube पे influencer बनना चाहते हैं तो third वाले section को देख सकते हैं Tiktok पे बनना चाहते हैं फिलाल तो Tiktok ban है इंडिया में लेकिन अगर आप उसको try करना चाहते हो तो इस section को check out कर सकते हैं In short आपको सारे के सारे sections चेक आउट कर लेने जैसी आप लोग सारे के सारे check out कर लोगे उसके बाद आप लोगों को क्या करना है certificate लेने के लिए यहाँ पे certificate वाला section आपको मिल जाएगा overview के अंदर नीचा आपको certificate का एक बटन भी दिख जाएगा जहाँ पर you damage certificate नाम से बटन है पर यह बटन starting में locked रहता है वो locked इसलिए है क्योंकि आप लोगों ने अभी तकी scores को complete नहीं किया होगा पर जैसी कोर्स complete कर लोगे उसी के साथ यह बटन भी automatically unlock हो जाएगा और यहाँ पर आपको जो इस तरीके से दिखना चालू हो जाएगा जहाँ पर यह जो चीज लिखी पड़ी है यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा यहाँ पर आपका को जो कोर्स का नाम है वह सारी details आपको यहाँ पर आ जाएगी यहां के जो certificates रहते हैं बहुत ज़दा काम के हैं courses बहुत ज़दा important और काम के रहते हैं तो अगर आप इनके certificates को कहीं पर use करना चाहते हो अपने LinkedIn पर या job profile के लिए तो आप लोग इसे use कर सकते हो और resume बगारा मैं भी add कर सकते हो कि सा certificate URL के help से verify भी करवा सकते हो बड़े ही आराम से तो अगर आप लोग भी कोई भी ऐसा course और certificate मिस नहीं करना चाहते हैं तो जल्दी से चैनल subscribe कर दो अगर अभी तक नहीं किया है कखी videos को late देखने का कोई फायदा नहीं होगा video late देखो गए तो coupon expire हो जाएगा और आप course को free नह नहीं है सबसे ज़्यादा कि आप लोगों को चैनल subscribe कर लेना है अभी के अभी अगर अभी तक नहीं किया है और video को और भी लोगों को जरूर शेयर करना तक बाकी लोग भी यहां से free में course और certificate ले पाये next course आपका hedge funds करेने वाला है तो अगर आप लोग investing and trading में इंट्रस्टे इस course को जरूर try कर लेना जो कि आपको यहां पर लिखाता हुआ है कि दो दिन तक free है लेकिन जैसा मैंने बताया जिस दिन वीडियो डालता हो उसी दिन आपको वीडियो देख लेना है और उसी दिन वीडियो देखने के लिए आपको सिर्फ दो ही काम करने है पहला चैनल subscribe कर करना है दूसरा bell icon press कर लेना है यहां पर course की बाखरी details check out कर सकते हो जैसे course कितनी देर का है वो अलग-अलग course की duration अलग-अलग होती है जिसको आप यहां से check out कर सकते हो हर course के साथ आपको full lifetime access मिलेगा यानि एक बार course में enroll हो जाओ और फिर तो course को कभी भी खतम कर सकते हो और सा check out कर सकते हो कि course के अंदर क्या क्या पढ़ाया जाएगा course आने से पहले क्या क्या requirements है course का description course की जो भी content है सारी चीज़े detail में check out कर सकते हो जो instructor है उनके बारे में जान सकते हो उनके review feedback सारी चीज़ आपको पता चल जाएगी और course तो free आपको मिली रहे हम चलते है अब तक तीस duration build करने में बहुत ही अच्छा course रहने वाला है इस course का duration दो गंट रहेगा और यह free रहने वाला है आप लोग चाहो तो किसी भी course को अपने mobile phone पर भी कर सकते हो उसके लिए आपको क्या करना है Udami का जो app है वो install करने लाए app store या play store पर बड़े ही आराम से मिल जाएगा उसके अगर आप किसी भी course को mobile phone से भी कर सकते हो और certificate भी आपको वहां से मिल जाएगा बड़े ही आराम से अगर आपको अब तक किसी भी process में कोई doubt आ रहा हो login कैसे करना है course को free कैसे लेना है certificate कैसे लेना है तो comment करके पूछ सकते हो और इस video के अलावा कोई दूसरा course चाहिए हो या बट तब facebook और telegram में groups हैं उनको जरूर जोइन कर लो जल्दी से जल्दी link description में है इससे पहले के groups full हो जाए अब जल्दी से यहां पे join हो जाना हम चलते है अपने fourth number के course की तरह जो की web graphics का रहने वाला है अब आप लोग भी देखते होंगे बहुत सारे royalty images रहती है आपको पैस जाएंगी कैसे आप लोग अच्छी-ची images को यूस वर सकता है आप graphic designer है video editor है तो आपके बहुत ही ज्यादा काम आने वाला यह course जो की बिल्कुली free रहने वाला है और एक important बाद आपको बदा देना चाहता हूँ अगर आप इस video को थोड़ा सा late देख रहे हो और आपके हाथ आप से को important course छूट जाए मालीज आपको यही course चाहिए हो और यह course यहाँ पर free नारो है आपको कुछ 1000 रुपए की 4-500 रुपए की payment आपको show कर रहा है तो उस case में उन लोगों को क्या करना है जो भी course आपको चाहिए होगा आप लोग क्या करना यहाँ पर इस तरीके से course का न तो वहाँ पर आपको अपनी comments को तुरू search करके notify कर दूँगा कि जिस भी course के लिए आपने request किया था वो course प्री हो गया है अब आप इस course को प्री में enroll कर सकते है इन case में आपको remind करवाना भूल जाओं कि बहुत सारे लोग different courses के लिए request करते है तो उस case में आपको क्या करना है रोजाना टाइम पर वीडियो देखना है regularly एक से दो हफ्ते तक जादा से जादा तीन हफ्ते तक तीन हफ्ते में definitely जो भी course repeat होने वाला होता है definitely repeat हो जाता है पर ध्यान रहे वीडियो को regularly देखना है और वीडियो को time पर देखना है ताकि course अगर मैं वीडियो के अंदर और उस course को free में लेने के लिए और वीडियो को time पे लेने के लिए आप लोगों का channel subscribe करना प्लस bell icon press करना बहुत ही ज्यादा जरूरी बन जाता है हम चलते अपने पांचवे नंबर के course की तरफ जो की python bootcamp है यहाँ आपको python सिखा ही नहीं जाएगी बलकि python में 15 projects और games आपको बनाना सिखाए जाएंगे जिनकी complete information आपको इसके course के अंदर देखने के लिए मिल जाएगी 35-30 घंटे का course है जिसको पहले भी काफी बार free में मैं लाज चुका हूँ अभी free ताद मैंने वीडियो में add कर दिया है जो भी हमारे नए viewers है जिनसे last time miss हो गया था उनके पास अभ लोग अपनी English improve परना चाहते है course free अप्ला certificate भी मिलने वाला है तो आप लोग ले सकते है उस course को तो हर किसी को करी लेना चाहिए क्योंकि आपकी communication questions के अंदर course आजाता है यह आपका next course conflict management के अंदर यह course आपका HR के अंदर आता है अगर आप लोग HR होए तो definitely आपके लिए बहुत ही काम का course रहने वाला है कैसे आपको resolutions को कैसे conflict करना है वो सारी details आपको इस course के अंदर अच्छे से देखने के लिए मिल जाएंगी 9th course आपका यह पर fraud analysis कराएगा तो कैसे आपको fraud analysis करना है और fraud से कैसे बचना है वो सारी चीज़ा आपको इस course के अंदर बता ही जाएंगी 9th course आपका private equity का रहने वाला तो जो भी लोग इन्वेस्टिंग एंड ट्रेंडिंग में इंट्रास्टोर उसमें करते हैं तो private equity जो होती है उसके बारे में आपको जान लेना चाहिए 11th course आपका software practices का रहने वाला है तो जो भी लोग software architecture पढ़ना चाहते हो आप लोग इस course में आप ले सकते हैं Next course आपका project cost management या का project management जो भी लोग सीखना चाहते हो आप लोग इस course में enroll कर सकते हैं 13th number का आपका जो course है numbering आपको ओपर दिखी रहे होगी SPSS का course मिल जागा जो कि आपका software रहता है जो कि आपका business analytics जो होता है वहां पर जाकर आपका ये काम आ जाता है 14th number का आपका जो course है का time management और stress management के ऊपर बहुत ही बढ़िया course रहने वाला है जो कि आपको बता है कैसे आपको survive करना है in difficult situations Next आपका 15th number का passive income के ओपर course रहने वाला है जो भी लोग passive income generate करना चाहते हूं वह सभी लोग इस course कर सकते हैं देख सकतो बहुत ही चोटा सा आदे घंटे का course रहेगा certificate मिलेगा प्लस अलग-अलग techniques पता चलेंगी कि कैसे आप लोग भी passive income generate कर सकते है 16th course mobile marketing का रहने वाला है आप लोगों का यहां पर 17th number का आपका जो course हैगा यहां पर leadership skills और management skills पर मिल जाएगा Next course compliance का मिलेगा या जो भी लोग किया है finance and accounting के students हो वो लोग इस course में enroll कर सकते है 19th number का आपका जो course हैगा complete course है आपका health and fitness के और master class देखने के लिए मिल जाएगी जो भी 23 घंटे का course है इससे पहले यह course 5-6 बार free था तो मैंने last time add कर दिया था अभी भी free है तो अभी मैंने add कर दिया तो जिन भी लोगों से last time miss हुआ हो वो enroll कर सकते है 20th number course Evernote का रहेगा यह Microsoft का एक productivity tool रहता है जो कि आपका work from home या का online work में use होता है 21 number का आपका जो course है storytelling marketing का रहने वाला है तो अगर आप लोगों पब्लिक speaking, digital marketing हो गई यह कोई भी skill develop करना चाहते है तो आपको storytelling skill आपकी जो है बहुत ही अच्छी आपकी होनी चाहिए तो कैसे अच्छी करनी है वो आपको इस course के अंदर बताई जाएगी next course आपको network security के अपर आपको questions देखने के लिए मिल जाएंगे MCQ बगरा रहता है यह जो आपको आपकी knowledge test करने में help करने वाले लेकिन यहां पर एक important चीज यह रहती है कि जो भी practice test रहते questions रहते हैं वहाँ पर आपको certificate नहीं मिलता तो अगर आप लोग सिर्फ certification के लिए course कर रहे हो तो आप लोग practice test को skip कर सकते हो और सबसे important बात आपको कैसे बता चलेगा कौन सा course है जिसमें certificate मिलेगा और कौन से में नह नहीं मिलेगा वह चानने के लिए आपको नीचे स्क्रॉल करना है इस course includes के अंदर यहां पर आपको पता चल जाएगा कि यह practice test है यह course है तो अगर practice test हुआ तो वहाँ पर certificate नहीं मिलेगा और बाकी सम्में आपको certificate मिल जाएगा इस तरीके सा आप लोग चेक कर सकते हो और के बार में नहीं बता है एक बहुत ही अच्छा टूल रहता है अगर आप लोग को यूटूब चैनल है तो वहाँ पर काम आता है आपको यूटूब ग्रो कर रहने में 24 नंबर आपको weight loss कर मिल लेगा अगर आप लोग weight loss करने का सोच रहो तो इस course को आपर try कर सकते हो 25 नंब Android app development का यानि Android को जो projects है वो यहाँ पर बताये जाएंगे 8 widgets है जो आपको बनाना सिखाये जाएंगे 27 नंबर का आपका जो course modern JavaScript करेगा अगर आप लोग react.js सीखना चाहते हो तो आप लोग definitely e-sports को try कर लेना 28 नंबर का आपका HTML5 का course रहेगा अगर आप लोग web development सीखना चाहते से तो आप लोगों को start करना है HTML5 के साथ जो कि यहाँ पर आपको सिखाया जाएगा basic से advanced तक वो भी बिल्कुल free में project के साथ plus certificate मिलेगा वो अलग से next course passive income को पर रहने वाला है 27 ऐसे तरीके बताये जाएंगे जहां से आप लोग passive income generate कर सकते है 30th course आपका scrum का रहने वाला user story mapping क कैसे आपको start up raise करना कैसे funding आएगी पूरी चीजे आपको इस course के अंदर सीखने के लिए मिल जाएंगी next course आपको देखने के लिए मिलेगा 32 नमबर का Adobe Photoshop का complete course रहेगा पूरी master class है यहाँ पर next course public speaking आप मिल जाएगा जिसे आपकी communication skills भी develop हो जाएंगी next course fundraising पर मिलेगा आपको special course रहने वाला सिर्फ fundraising को पर है तो अगर आप लोग किसी भी चीज के लिए fundraising धून रहे हो या sales के लिए तो आपको बहुत ही जाता important course रहने वाला है 35 35 नमबर का course आपको कैसे आपको AR बनाना है यह augmented reality आपने game development के लिए बनाना चाहते हूँ तो कैसे करना है games वगरे कैसे develop करनी है वो चीज़ा आप लोगी sports के तुरू सीख सकते है next course आपको swing यानि कैसे live अगरा करनी है उसका भी course आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाए 37 नमबर पर इसको आप बाद में काट देंगे 38 नमबर का SAP को पर एक practice test है जो आपको देखने के लिए मिल जाएगा जिसको आप लोग अगर देने वालो यह जो exam है SAP C, T, SCM, M42 करके अगर आप देने वाले हो तो यहाँ पर इससे try कर सकते हो 40 नमबर का COMTIA का आपको practice test मिल ज नेक्स कोर्स आपको देखने के लिए मिलेगा Nokia's Scalable IP Network चोपर practice test और यह था हमारा आज का आखरी कोर्स और अगर आपको ऐसे धेर सारे कोर्स और भी लेने हो फ्री में तो चैनल सब्सक्राइब करके बेले के प्रेस कर लेना और वीडियो अच्छा लगो तो लाइक कर लेना और भी लोगों को जरूर शिकरना तकि बाके लोगों फ्री में को और इस तरीके का certificate ले पाएं जो कि verified और valid certificate रहते हैं जिना आप LinkedIn पे अपने resume में job profile पे एड़ कर सकते हो देख सकते हो जहां पर certificate number रहते हैं जिसकी help से आप लोग कभी भी इन certificates को verify करवा सकते हो बड़े ही और आमसे कोई problem नहीं आने वाला और फिर भी कोई doubt आ रहा हो आप लोगों को यह कोई दूसरा course चाहिए हो किसी दूसरे topic पर वीडियो चाहिए हो तो comment करके बता देना सारी comments के reply आपको within 24 hour मिल जाएगा पर comment करके भूल मत जाना तो सारी comments के reply मैं कर देता हूं 24 गंटे गंद हो जाना क्योंकि यहां पर आपको मिलेंगी और भी धेर सारी training, webinar, internship, scholarship जैसी updates वो भी completely free तो connect अभी तक नहीं हो तो connect हो जाना सभी WhatsApp, Facebook और Telegram के link description मिल जाएगे मैं मिलता आपको कल फिर से एक नई वीडियो और धेर सारे free course और certificates के साथ तब तक आप लोग channel subscribe कर लो वे लेक इंट्रेस कर दो और जब तक के लिए tata bye bye